हेलो दोस्तों, काफ़ी कुछ रोज़ से मैं अपनी Instagram स्टोरीज़ पे आ, मैं पोस्ट डाल रहा था कि भाई ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं caa और nrc के अगेंस्ट, अगर लोगों को सही FACTS पता चल जाए तो मुझे नहीं लगता कि ये प्रोटेस्ट दो मिनट भी और होंगे, क्योंकि क्लियर क्लियर उसमें जो क्लियरली स्टेटेड है caa और जो nrc के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है कि उसमें कोई भी इंडियन जो है, चाहे वो इंडियन मुस्लिम हो या इंडियन हिंदू हो, उसके किसी भी राइट्स को जो है वो छीना नहीं गया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सिर्फ पॉलिटिकल गेन्स और डिविजिव प्रोपोगंडा के चलते ये लोगों से छुपाया जा रहा है कि उसके जो FACTS है, और बस उसी के लिए मैं आज फिर सोचा कि फाइनली आज ये वीडियो मैं बनाता हूँ और कम से कम कुछ लोगों को पता तो चले कि भाई caa और nrc में ऐसा क्या है कि लोग इतना ज़्यादा भड़क रहे हैं और ऐसा क्या एक्चुअल में है जिससे भड़कना नहीं चाहिए। सबसे पहले देखते हैं कि caa है क्या। तो CAB which was the constitutional amendment bill, ठीक है, ये गवर्नमेंट ने, ये जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है इन्होंने लेकर आए और ये मेजॉरिटी के साथ लोकसभा राज्यसभा दोनों में पास हुआ, तब जाके caa बना, which is the citizen amendment act बना ये। उसके बाद तो सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट जो है वो बेसिकली इंडियंस के लिए नहीं है, ठीक है, जो caa है वो इंडियंस के लिए है ही नहीं। तो ये किस किस पे लागू होता है caa? ये लागू होता है तीन कंट्रीज़, तीन इस्लामिक रिपब्लिक कंट्रीज़ जो कि है बांग्लादेश, पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान। इनकी जो प्रताड़ित या पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ है, जिसमें छः कम्युनिटीज़ दी गई है, हिंदू है, बुद्ध, सिख, क्रिश्चियन, जूस और जैन्स। तो इस तरीके से छः कम्युनिटीज़ है और इन्हें कहा गया है कि भाई आप अगर india की सिटीज़नशिप लेना चाहते हैं तो हम आपको सिटीज़नशिप देंगे। अब ये सिटीज़नशिप ऐसा नहीं है कि भाई आप यहाँ पे हो, आप दिखाओ अपना I card और सिटीज़नशिप ले जाओ, ठीक है। तो caa में बस जो प्रोसेस है वो process of getting citizenship through naturalisation. Naturalisation वो है जो आपको india में 11 से 12 साल रहना पड़ता है, you have to reside in India, only then you get the citizenship. तो बस इन कम्युनिटीज़ के लिए ये जो प्रोसेस है ये इसको एक्सपेडाइट कर दिया गया है, इसे स्पीड अप कर दिया गया है, जो अब 5 से 6 साल में उन्हें सिटीज़नशिप प्रोवाइड की जाएगी। और ये जो सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट है ये इन तीन कंट्रीज़ के जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ है जो india में ऑलरेडी रह रही है, ठीक है, रह रही है, ऐसा नहीं है कि हम उन्हें बुला बुला कर सिटीज़नशिप बांटने वाले हैं, जो ऑलरेडी रह रही है और कब से रह रही है, 31 दिसंबर 2014 के पहले से रह रही है। तो सिर्फ उन उन्हें जो प्रूफ कर सकते हैं कि एक तो वो या तो पाकिस्तानी है या अफ़गानी है या बांग्लादेशी है। उसके बाद वो प्रूव कर सकते हैं कि ये जो छः कम्युनिटीज़ जो caa में दी है इनमें से एक है, और तीसरा कि ये वहाँ की परसिक्यूटेड माइनॉरिटी है, तभी जाके उनकी सिटीजनशिप का जो प्रोसेस है उसको स्पीड अप कर दिया जाएगा। डायरेक्टली वो हाथ में पकड़ा नहीं रहे, उसको स्पीड अप कर दिया जाएगा। जो 11-12 साल का था वो उसको हाफ कर दिया जाएगा। ये है आपका caa एक्ट। इसके अंडर में कोई भी इंडियन कवर नहीं होता है। ये एक्ट जो है वो इंडियंस पे आप पढ़ भी लेंगे अगर वो पूरा एक्ट, तो उसमें कहीं भी मेंशन नहीं है कि ये इंडियंस के लिए हम ला रहे हैं। ये सिर्फ बाहर जो ये तीन कंट्रीज़ के माइनॉरिटीज़ है, परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ है, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ है, ये उन पे लागू होता है और ये उनको सिटीजनशिप देने की बात है, किसी की सिटीजनशिप लेने की बात नहीं है। अब caa से रिलेटेड बहुत सारे प्रोटेस्ट में जो क्वेश्चंस उठ रहे हैं, जो प्रॉब्लम्स उठ रही है, उस पर हम उसको एड्रेस करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला है कि भाई अगर आप वहाँ के हिंदूज़ को दे रहे हैं, आप वहाँ के सिख्स को दे रहे हैं, आप माइनॉरिटीज़ को दे रहे हैं, तो मुस्लिम्स को क्यों नहीं दे रहे हैं? ऐसा भेदभाव क्यों? आप बोलते हैं कि ये बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट है हमारे, या हमारा देश सेक्युलर है, है तो इसके आपको डायरेक्टली लॉ से नहीं, आपको हिस्ट्री भी जानना ज़रूरी है। इससे पहले आते हैं हम पाकिस्तान पे। लोग कह रहे हैं कि वहाँ पे जो अहमदियाज जो सेक्ट है, ठीक है, मुस्लिम्स का, वो भी परसिक्यूटेड है। कुछ समय पहले पाकिस्तान गवर्नमेंट ने ऐसा लॉ लेकर आ गई थी कि जो अहमदियाज जो सेक्ट है उनके अगेंस्ट में कि भाई ये लोग मुसलमान है ही नहीं, ठीक है। तो ये जो अहमदियाज जो ये ग्रुप है, ठीक है, हम अगर हिस्टोरिकल बेसिस पे देखें, सो दे वर द, वो बहुत, दे वर द फाउंडर्स, वो कहते हैं खुद को कि they were the founders, they were, they played a very important role in founding Pakistan, ठीक है, और they strongly believe in the two nation theory. अब क्या हम ऐसे लोगों को सिटीजनशिप, सिटीजनशिप देना चाहेंगे जो india में आए और india से जब पार्टीशन हुआ था तो वो यहाँ से गए थे and they found a new nation, ठीक है, बेस्ड ऑन रिलीजन। india तो रिलीजन पे बेस्ड नहीं है, ठीक है, India is not a nation which was founded on any religion, ठीक है। तो इन लोगों ने रिलीजन के बेस पे जाके पाकिस्तान बनाया, ऐसा ये खुद ही कहते हैं, and they strongly believe in two nation theory. तो क्या हम ऐसे लोगों को uh, india में लाके बसाना चाहेंगे जो अभी भी टू नेशन थियरी को सपोर्ट करते हैं? अब आते हैं हम म्यांमार पे। म्यांमार पे है आप रोहिंग्या मुस्लिम्स की आप बात करते हैं कि भाई उन्हें क्यों नहीं, वो भी तो परसिक्यूटेड है, उन्हें क्यों नहीं आप दे देते हैं, ठीक है। तो जब भारत आज़ाद हुआ था और बर्मा भी आज़ाद हुआ था, ठीक है, उस समय जो रोहिंग्या थे, आपको हिस्ट्री जानना ज़रूरी है इस बात की, जो रोहिंग्या मुस्लिम्स थे they wanted to join Pakistan, ठीक है। तो वो तब से ही टू नेशन थ्योरी में बिलीव करते हैं, they always wanted to join Pakistan. अगर उन्हें ऐसा रहता तो वो india ज्वाइन कर सकते थे, बट नहीं, वो पाकिस्तान तब से ही ज्वाइन करना चाह रहे थे।
नेक्स्ट हम आ, लोग पूछ रहे हैं कि भाई फिर श्रीलंका के जो तमिलियंस है उन्हें क्यों नहीं लाया जा रहा है, ठीक है। तो श्रीलंका के तमिलियंस जो है तो ये इनको लाया गया था, ठीक है, कुछ समय पहले जब उनका प्रोसिक्यूशन हुआ था तो करीबन मेरे ख्याल से डेढ़ लाख तमिलियन को लाया गया था श्रीलंका से एंड india में बसाया गया था और उन्हें सिटीजनशिप दी गई थी। तो उस समय तो किसी ने सवाल नहीं उठाया कि भई अगर आप तमिलियन हिंदूज जो श्रीलंका से आ रहे हैं उन्हें आप यहाँ पे सिटीजनशिप दे रहे हैं तो पाकिस्तान के हिंदूज़ को भी दीजिए। तब आप ये नहीं कहा कि आपने अफ़गानिस्तान के हिंदूज़ को भी दीजिए, तब आप ये नहीं, किसी ने नहीं कहा कि बांग्लादेशी हिंदूज़ को भी आप सिटीजनशिप क्यों नहीं दे रहे, आप सिर्फ इन्हें क्यों दे रहे हैं। तो ये जो होता है ये स्टेप बाय स्टेप जो है प्रोसीजर होता है, जहाँ पे क्राइसिस होती है आप पहले उसे एड्रेस करना जा, जाते हैं। आप ये नहीं कह सकते कि आपने बॉर्डर्स खोल दिए है अपनी और जितने भी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ है जो कि परसिक्यूटेड है पूरे वर्ल्ड वाइड वो आ जाओ भैया india में बस जाओ, ऐसा नहीं हो सकता है। दूसरा कि लोग बोल रहे हैं कि मुस्लिम्स को दो, मुस्लिम्स को भी दो, ये तीन कंट्री से, तो क्या आप लोग इंडियन मुस्लिम्स को पाकिस्तानी, अफगानी और बांग्लादेशी मुस्लिम से कंपेयर इक्वेट कर रहे हैं और कंपेयर कर रहे हैं? आप कर ही नहीं सकते। इंडियन मुस्लिम्स इतने पीस लविंग मुस्लिम्स है और आप यहाँ के देखिए ये लोग क्यों देश छोड़ के गए थे? Because they believed in two nation theory, ठीक है। वो चाहते थे कि बंटवारा हो, किस बेसिस पे? धर्म के बेसिस पे, ठीक है। तो आप ऐसे लोगों को फिर से india में लाकर आप यही फ्यूल कर रहे हो, आप टू नेशन थ्योरी को फिर से फ्यूल कर फ्यूल करने कर रहे हो और यहाँ के लोग जो है वो बहुत ज़्यादा एक सिक्योरिटी को जो है हमारे वो बहुत ज़्यादा एक डेंजर पोज कर सकते हैं, क्योंकि आप इंडियन मुस्लिम्स और कहीं कोई और देश के मुस्लिम्स को कभी इक्वेट नहीं कर सकते। और लोग चाहते हैं कि वहाँ बाकी ये तीनों कंट्रीज़ के मुस्लिम्स को भी सिटीजनशिप डायरेक्टली दे दी जाए, तो this is also ये पॉसिबल नहीं है। सबसे पहली बात क्यों? क्योंकि ये तीन जो नेशंस जो सिलेक्ट किए गए हैं caa में, कौन कौन से, फिर से बताता हूँ, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान एंड पाकिस्तान, ये तीन जो देश है ये इस्लामिक रिपब्लिक है। इनके कॉन्स्टिट्यूशन में माना गया है कि हाँ, जो स्टेट रिलीजन है, जो स्टेट रिलीजन है वो इस्लाम है, ठीक है। और यहाँ पे सारे जो मेजॉरिटी है ये मुस्लिम्स है। तो एक बात ये होनी चाहिए कि भाई कोई अगर मुस्लिम मेजॉरिटी नेशन है तो वहाँ पे मुस्लिम्स का प्रोसिक्यूशन कैसे हो सकता है। ये इसी तरीके का हो गया कि भाई कि india में आप भारत में हो और यहाँ पे हिंदुओं का प्रोसिक्यूशन हो रहा है, ये मान कोई नहीं मान सकता है, ये बात सीधी बात है। इसी तरीके से हम ये नहीं मान सकते हैं कि मुस्लिम्स का प्रोसिक्यूशन वहाँ पे वैलिड है कोई मुस्लिम मेजॉरिटी नेशन में जिसका स्टेट रिलीजन है वो भी इस्लाम है। और एक पॉइंट आप आपको समझना पड़ेगा कि ये जो तीन कंट्रीज़ है यहाँ पे जो नॉन मुस्लिम पॉपुलेशन है, जो नॉन मुस्लिम रिलीजियस माइनॉरिटीज़ है, इनकी जो पॉपुलेशन में जो एक स्टीप डिक्लाइन आया है आफ्टर पार्टीशन, तो आपको ये भी एक फैक्टर, ये भी जो एक चीज़ है ये फैक्टर इन करना पड़ेगा कि वहाँ पे उनका प्रोसिक्यूशन हुआ है, फोर्स्ड कन्वर्जन्स हुए हैं वहाँ पर भी, और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में वो रह रहे हैं। और ये सिर्फ हम बीजेपी की सरकार है या हिंदुत्व की सरकार है इसलिए कोई नहीं कह रहा है, आपको इसके लिए भी हिस्ट्री में जाना पड़ेगा और आपको जो नेहरू लियाकत पैक्ट आपको समझना पड़ेगा 1950 का। तो ये दोनों देश के जो प्रमुख थे 1950 में, इन दोनों ने एक पैक्ट साइन किया था जिसमें कहा गया था कि हम हमारे देश में जो भी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ है, उस समय में हिंदुस्तान में जो मेजरली जो मुस्लिम्स थे वो माइनॉरिटी, एंड पाकिस्तान में जो नॉन मुस्लिम्स है, हिंदू है, सिख है, ये तो इनकी हम हिफाजत करेंगे, ठीक है। तो एक ये दिया था और उसमें गांधी जी ने भी ये कहा था कि भाई अगर कोई हमारे जो भाई बहन है जो दूसरे पाकिस्तान ईस्ट या वेस्ट पाकिस्तान, वो टाइम का बांग्लादेश एंड पाकिस्तान वहाँ रह रहे हैं और उन्हें india या भारत वापस आना है, तो ये भारत सरकार का कर्तव्य है कि वो उन्हें यहाँ पर वापस लेकर आए, उन्हें सिटीजनशिप दे, उन्हें काम दे, ठीक है, और यहाँ पर बसाए। तो ये गांधी जी ने भी कहा था। तो आपको हिस्टोरिकल एविडेंसेस और हिस्टोरिकल FACTS भी जानने बहुत ज़रूरी है कि ये जो एक्ट है ये क्यों बनाया गया और क्यों लाया गया। बहुत बड़ा सवाल फिर भी सबके मन में है कि क्या ये caa है ये किसी की सिटीज़नशिप जो है वो वापस ले सकता है? तो एब्सोल्युटली गलत है ये। ये जो भी अगर फैला रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि जो caa है ये किसी की सिटीज़नशिप लेने के लिए एक्ट बना है, एब्सोल्युटली गलत। ना ये किसी इंडियन हिंदू की सिटीज़नशिप लेने के लिए बना है, ना ही ये किसी मुसलमान इंडियन की सिटीज़नशिप लेगा। ये एक्ट सिर्फ सिटीज़नशिप देने के लिए बना है और सिटीज़नशिप देना भी डायरेक्टली नहीं, सिटीज़नशिप देने की जो प्रोसेस है उसे एक्सेलरेट करने के लिए बना है। तो आपको जो भी अगर आपके आसपास के लोग कह रहे होंगे कि आपकी सिटीज़नशिप खतरे में है या ऐसा है caa की वजह से, एब्सोल्युटली गलत है ये, बिल्कुल बिल्कुल सरासर गलत है ये। और ये caa में जो माइनॉरिटीज़ दी है, रिलीजियस माइनॉरिटीज़, तो इसका क्या मतलब है कि भाई हम बाकी किसी रिलीजन के लोगों को नहीं आने देंगे? बिल्कुल गलत, ये भी बिल्कुल गलत है। हम सबको आने देंगे, हम सबको सिटीज़नशिप देंगे। india जो है वो सेक्युलर देश था, है और हमेशा रहेगा, हम सबको देंगे। लेकिन उनकी जो प्रोसेस है सिटीज़नशिप पाने की वो एक्सेलरेट नहीं होगी, बस इतना है। वो अगर इन ये caa के अंडर में जो कवर नहीं होते जैसे दूसरे कंट्रीज़ के, हो सकता है दूसरे कंट्रीज़ की रिलीजियस माइनॉरिटी में भी हिंदू आते हो ये तीन कंट्री छोड़ के, तो उन्हें भी जो पूरा नेचुरलाइजेशन का प्रोसेस है, जो ग्यारह से बारह साल का रेसिडेंसी आपको दिखाना पड़ता है कि आप india में रहे हो यहाँ पर, तो वो आपको कंप्लीट करना ज़रूरी है। आती है आ, कि भाई ये बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट है, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर है उसके अगेंस्ट है। तो बेसिक स्ट्रक्चर में बेसिकली लोग दो चीज़ टारगेट कर रहे हैं, एक तो पेज पहला पढ़ो, पहला पेज पढ़ो, मतलब प्रियम्बल, उसमें सेक्युलरिज्म दिया हुआ है। एब्सोल्युटली अभी तक आपके मेरे मैंने जो पॉइंट स्टेट किया आपको समझ में आ गया होगा कि बिल्कुल भी एंटी सेक्युलर या फिर ये एंटी मुस्लिम या फिर ये किसी भी तरीके का कोई भी एंटी रिलीजियस एक्ट बिल्कुल भी नहीं है। दूसरा कि आर्टिकल 14, आर्टिकल 14 बात करता है राइट टू इक्वालिटी की। अब ये जो राइट आर्टिकल 14 है ये इंडियन जो है ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है और ये इंडियंस पे अप्लाई होता है, ठीक है। ये फॉरेनर्स पे या फिर रेफ्यूजीज़ पे डायरेक्टली आप अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि रेफ्यूजी जब तक उससे सिटीजनशिप ग्रांट नहीं होती वो स्टिल फॉरेनर है, ओके। और फॉरेनर्स पे आर्टिकल 14 या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के सारे लॉज अप्लाई नहीं कर सकते आप। दूसरा, अगर आपको करना भी है सो पार्लियामेंट के पास आर्टिकल 14 ही के तहत ये पावर है कि वो रीजनेबल क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। रीजनेबल क्लासिफिकेशन का क्या मतलब हुआ कि अगर हम इंडियन हैं, ठीक है, हमारे पास बाय बर्थ सिटीजनशिप है यहाँ की, तो कहीं से कोई और देश से अगर कोई सिटीज़न आ रहा है, कोई एक रेफ्यूजी आ रहा है, आप उसे सिटीजनशिप ग्रांट कर रहे हो, तो क्या हम और वो सेम एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएंगे? नहीं। इस तरीके से एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन जो है वो पार्लियामेंट के पावर के अंडर आती है, वो बिल्कुल रीजनेबल क्लासिफिकेशन इस तरीके से कर सकते हैं। तो जो लोग बोल रहे हैं कि आर्टिकल 14, आर्टिकल 14, बिल्कुल ही आर्टिकल 14 के अगेंस्ट नहीं है। आर्टिकल 14 के अंडर में एक टेस्ट ऑफ इक्वालिटी होती है, ठीक है। तो बेसिकली एक जैसे लोगों को एक जैसा ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, ये जो है this is the essence of article 14 की टेस्ट ऑफ इक्वालिटी आप किस पर लगा रहे हैं। क्या uh, मैं और कोई दूसरा रेफ्यूजी आता है तो क्या हम दोनों सेम लेवल पे है या फिर हम दोनों सेम हो गए और हमारे ऊपर सेम टेस्ट ऑफ इक्वालिटी लगना चाहिए कि नहीं भाई? आर्टिकल 14 और india के जितने लॉज है वो तुम पे भी इक्वली अप्लाई हो गए, भाई मैं तो बाय बर्थ यहाँ का सिटीजन हूँ, ठीक है, और वो तो रेफ्यूजी है, तो क्या हम दोनों को सेम इक्वालिटी टेस्ट से गुजरना पड़ेगा? एब्सोल्युटली गलत। तो आर्टिकल 14 का बेसिक एसेंस ये है कि एक जैसे लोगों को एक जैसा ट्रीटमेंट मिलना ज़रूरी है। अगर आप इंडियन सिटीज़न हैं बाय बर्थ तो आपको जो है वो जो ट्रीटमेंट रहेगा और जो आप पे ट्रीटमेंट रहेगा वो एक जैसा रहेगा। अगर यहाँ पे चार लोग हैं, चारों बाय बर्थ इंडियन है, अगर मैं उनमें भेदभाव करता हूँ कुछ कोई चीज़ को लेकर तो आर्टिकल 14 मेरा वायलेट हो, हो रहा है, उसके बिना वो वायलेशन नहीं माना जाता है आर्टिकल 14 का। आ, caa का एक और पॉइंट जो है वो लोग उठा रहे हैं, ऐसा कह रहे हैं कि भाई आप इतनी सिटीजनशिप बांट देंगे, इतने लाखों में करोड़ों में लोग ये तीनों कंट्री से जो परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ है, रिलीजियस माइनॉरिटीज़, ये सब आ जाएंगे तो हमारी जॉब, आप तो जॉब दे नहीं पा रहे हैं, ठीक है, आपके पास जॉब्स नहीं, अनएम्प्लॉयमेंट इतना ज़्यादा है, रिसोर्सेज नहीं है। तो भैया ये लोग ऑलरेडी यहाँ आ चुके हैं क्योंकि caa की कट ऑफ डेट है, ठीक है। क्या कट ऑफ डेट है? कट ऑफ डेट है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014। तो इसके पहले जो ऑलरेडी india में आ चुके हैं ये तीन देश से, ये छः परसिक्यूटेड रिलीजियस माइनॉरिटीज़, इन्हीं की जो सिटीजनशिप है उसको जो प्रोसेस है उसको एक्सेलरेट किया जा रहा है। एक दिन भी जो 1 जनवरी 2015 को भी जो यहाँ पे अगर कोई हिंदू आता है बांग्लादेश से तो वो caa के अंडर कवर नहीं होता है, caa के थ्रू वो सिटीजनशिप अपनी एक्सेलरेट नहीं करवा सकते। तो कोई नए आ जाएंगे इसका कोई तथ्य नहीं बैठता है। अगर नए आते हैं तो उनको वो पूरी 11 से 12 साल की जो नेशनलाइजेशन की प्रक्रिया है वो पूरी करना पड़ेगा, उनकी स्पीड अप जो है वो प्रोसेस नहीं होने वाली है। आते हैं द वेरी कंटेंशियस nrc पे, ठीक है, जो कि है नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स, ठीक है। अब ये क्या है, बेसिकली ये एक लिस्ट रहेगी, ये एक डेटाबेस रहेगा जिसमें सारे सिटीजन्स के नाम रहने वाले हैं, ठीक है। सो, आ, लोगों का कहना, ठीक है, हम प्रॉब्लम से बाद में आ, प्रॉब्लम्स पे बाद में आएंगे, पहले हम ये देख लेते हैं कि nrc क्या है, ठीक है, इसकी हिस्ट्री क्या है, ये जानना ज़रूरी है कि हिस्ट्री क्या है, ठीक है। तो जब 1971 में, ठीक है, ईस्ट पाकिस्तान जो था, जो आज का बांग्लादेश है, यहाँ पे एक लिबरेशन की वॉर छिड़ गई थी, ठीक है। तो वो लिबरेशन के वॉर के चक्कर में काफ़ी सारे जो रेफ्यूजीज़ है, ठीक है, बहुत सारे इलीगल जो इमिग्रेंट्स है, बहुत सारे इन्फिल्ट्रेटर्स, ये हमारे बांग्लादेश की जो बॉर्डर है वो क्रॉस करके india में आ गए थे। और गेस करो कहाँ बसे थे, ये सब जाकर, ये सब जाकर बस गए थे मोस्टली assam के अंदर। तो अब <clears throat> जो आसामीज़ people है वो बहुत ही एक छोटी कम्युनिटी है, आसामी स्पीकिंग पॉपुलेशन जो है, irrespective of the religion. So उन्हें ऐसा था कि भैया अगर ये बंगाली स्पीकिंग जो पॉपुलेशन जो वहाँ से आ गई है इतनी सारी बांग्लादेश से, तो अगर ये इतनी तादाद में आ जाएगी तो ये हमारे जो पॉलिटिकल फ्रंट है, ठीक है, हमारा जो कल्चर है, हमारे जो गवर्नमेंट जॉब्स है, ये सब में बहुत ज़्यादा आगे आ जाएंगे और जो हमारी जो एक सिक्योरिटी है ये सबको उनको एक ख़तरा लगने लगा था। तो उन्होंने प्रोटेस्ट शुरू किए एंड 1985 में जाके जो हमारे उस समय के जो प्रधानमंत्री थे श्री राजीव गांधी, उनके साथ में एक assam एकॉर्ड साइन हुआ जिसमें कि nrc की बात हुई कि भैया आप nrc करवाइए और जितने भी इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उन्हें वापस से बांग्लादेश आप भेजिए, ठीक है। तो और वो nrc की कट ऑफ डेट क्या रखी गई थी? वो nrc की कट ऑफ डेट रखी गई थी ट्वेंटी फोर्थ मार्च 1971, ठीक है। ये डेट क्यों सिलेक्ट की गई है, हमें इसका हिस्ट्री जानना ज़रूरी है। तो ये इसकी हिस्ट्री थी कि उस समय से जो बांग्लादेश में जो वो उस समय ईस्ट पाकिस्तान था, वहाँ पे लिबरेशन की जो वॉर छिड़ गई थी, वो डेट थी, उस दिन से वो, वो समय से ये शुरू हुआ था। तो उस समय से जो है इन्फिल्ट्रेटर्स और इमिग्रेंट्स जो है इलीगल इमिग्रेंट्स वो india में आना शुरू हुए हो गए थे। तो इनका कहना था assam अकॉर्ड में जो आसामीज़ people हैं उनका कि भाई इन्हें आप शॉर्टलिस्ट कीजिए और ये डेट के पहले अगर जो डॉक्यूमेंट्स ना दिखा पाए कि वो यहाँ पे रहते थे, ठीक है, तो आप उन्हें वो वापस भेज दीजिए। ओके, तो अब गवर्नमेंट ने उस पर काफ़ी टाइम तक आ, काम की, बहुत लंबा प्रोसेस चला nrc का, और ये सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव के अंडर चला। तो ये गवर्नमेंट के डायरेक्टिव के अंडर नहीं था, ये सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव के अंदर चला काफ़ी समय तक। और अभी अभी थोड़े समय पहले वो nrc की लिस्ट फाइनल हुई है, जिसमें करीब 19 लाख जो लोग हैं इर्रिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन, ठीक है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो कोई भी रिलीजन के हो, उनका नाम आया है वो लिस्ट में and they are suppose to be deported back. और अभी कुछ दो तीन दिन पहले ही uh, बांग्लादेश के साइड से पहली बार पहली बार इतने सालों में एक स्टेटमेंट जारी किया गया है बांग्लादेशी गवर्नमेंट के साइड से कि अगर आप एविडेंस दिखा सकते हैं कि ये बांग्लादेशी है तो हम उन्हें वापस लेने के लिए बिल्कुल तैयार है। ओके, तो ये चीज़ हुई है, this is N R. अब बात होती है कि नेशन वाइड nrc की। तो अब आपको नेशन वाइड nrc, ठीक है, आ, उसके ऊपर सबसे ज़्यादा जो दिक्कत लोगों को हो रही है, तो वो बोल रहे हैं कि हम खुद इंडियन हैं और हमें खुद को ही ये प्रूफ करना पड़ेगा कि हम इंडियन हैं। तो ठीक है, तो ये nrc का जो कंसेप्ट है ये कोई नया नहीं है ना, ये देश में पूरे वर्ल्ड, पूरे सॉरी नेशन वाइड में ये पहली बार हो रहा है, ठीक है। ये 1951 में सबसे पहली बार हो चुका है nrc। ओके, तो ये nrc कोई हमारे लिए नई चीज़ नहीं है, 1951 में ये एक बार ऑलरेडी हो चुका है। अब लोगों का nrc पे प्रॉब्लम्स पे आते हैं। अब आपको nrc समझ में आ गया, nrc के प्रॉब्लम्स पे आते हैं कि लोगों को क्या क्या प्रॉब्लम्स है इससे। सबसे पहली बात कि nrc पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन करके वो कोई मतलब है नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट का अभी तक कोई भी डायरेक्टिव आया ही नहीं है कि नेशन वाइड nrc किस तरीके से होने वाला है। तो जितनी बातें आप सुन रहे हैं नेशन वाइड nrc की, ये सारे स्पेकुलेशंस है, एब्सोल्यूट स्पेकुलेशंस है कि इस तरीके से होगा, ठीक है। सेल्फ मेड सिनेरियोज बना रहे हैं सब लोग सिर्फ डराने के लिए, सिर्फ डराने के लिए एक आ, बिल्कुल मेहम का सिचुएशन बना दिए है, बिल्कुल एक मास हिस्टेरिया क्रिएट करना चाह रहे हैं सब, और सिर्फ स्पेकुलेशंस है ये। ओके, और स्पेकुलेशंस किस पे बेस्ड है ये?
assam के nrc पे बेस्ड है। तो उस पर हम एक एक प्रॉब्लम को हम आते हैं, टैकल करते हैं कि किस तरीके से जो nrc नेशन वाइड लागू अगर होता है, जो कि जिसका कोई डायरेक्टिव आया नहीं, जिसके कोई रूल्स आए नहीं है अभी तक कि किस तरीके से वो होगा, तो हम उस पर आते हैं। सबसे पहला जो इशू आता है वो है कट ऑफ डेट का। तो assam का जो nrc था उसका cut off date was twenty fourth March nineteen seventy one, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर्थ मार्च 1971 का जो ये कट ऑफ डेट है, ओके, तो क्या ये पूरे india में भी लागू करने लायक है ये डेट? अब आपको हिस्ट्री तो पता है कि ये 1971 की जो डेट है ये क्यों सिलेक्ट की गई थी, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे बांग्लादेश जो है वो एक लिबरेशन के वॉर में था और इस वजह से वो डेट सिलेक्ट की गई थी। तो क्या ये पूरे india पे भी लागू करने लायक है ये डेट? एब्सोल्युटली नो। ज़रूरी नहीं है कि वो डेट पे आप वो डेट पूरी नेशन वाइड nrc के लिए वैलिड है। तो जो लोग बोल रहे हैं कि हम 1971 के पहले के डॉक्यूमेंट्स कहाँ से लेकर आएंगे, तो आपको लाने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि वो डेट नेशन वाइड nrc के कोई महत्व रखती ही नहीं है। तो ऑफकोर्स उसके अगर nrc नेशन वाइड nrc आता भी है, जो कि हम फिर स्पेकुलेशन के पॉइंट पे आ रहे हैं क्योंकि अभी तक कोई डायरेक्टिव है नहीं, तो वो आगे का ही आएगा, उसके पहले या उस तब का रख के कोई सेंस नहीं बनता है। और सबसे बड़ा डर जो nrc को लेके है आ, और जिसकी वजह से इतना ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा है, इतना ज़्यादा जान माल का नुकसान हो रहा है, लोगों को पीटा जा रहा है, लोग पथराव कर रहे हैं, बसेस जल रही है, पूरे देश में बहुत तनाव का माहौल बन गया है और बहुत ज़्यादा डिविजिव प्रोपोगंडा फैलाया जा रहा है। तो सबसे ज़्यादा जो एक भड़काऊ जो चीज़ जो बोल सकते हैं हम, इसमें जो लोग निकाल कर लेकर आ रहे हैं और लोगों को इतना ज़्यादा भड़का रहे हैं, वो बोल सकते हैं कि caa और nrc का जो अगर हम इन दोनों को एक साथ कंजंक्शन में देखें तो क्या प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो लोगों का कहना है कि भाई nrc में जैसे एक हिंदू है, एक हिंदू इंडियन है, ठीक है, और एक मुस्लिम इंडियन है, ठीक है, दोनों का नाम nrc में नहीं आता है, दोनों को डिटेंशन कैंप भेज दिया जाएगा, ठीक है। अब इसमें क्या है कि हिंदू तो ये प्रूफ कर देगा कि वो caa के थ्रू जाके वो प्रूफ कर देगा कि वो यहाँ का सिटीजन है, उसको सिटीजनशिप प्रूव नहीं करेगा, वो उसको सिटीजनशिप मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन जो इंडियन मुस्लिम है वो ये नहीं कर सकेगा और वो डिटेंशन कैंप में रहेगा और डिटेंशन कैंप में रहना पड़ेगा, डिपोर्ट होगा, जो भी है, ठीक है। तो ये कह रहा, इनका कहना है कि आपकी जो इंडियन मुस्लिम की सिटीजनशिप है ये ले ली जाएगी। एब्सोल्युटली बुलशिट, ठीक है, बिल्कुल गलत, बिल्कुल ही गलत है ये। क्यों? ठीक है, सबसे पहले जो आ, हिंदू है, ठीक है, इंडियन हिंदू जिसका नाम nrc में नहीं आया है और जो डिटेंशन कैंप में है, ठीक है, अगर वो caa के थ्रू जाना चाहता है तो उसे क्या-क्या प्रूफ करना पड़ेगा, सबसे पहले मैं ये बता दूं, ठीक है। caa मैंने स्टार्टिंग में बताया था किस पे लागू होता है, वो इंडियंस पे लागू होता ही नहीं है, वो लागू होता है अफगानी, पाकिस्तानी और बांग्लादेशी के जो परसिक्यूटेड रिलीजियस माइनॉरिटीज़ है उन पे। तो अगर जो इंडियन हिंदू है, अगर वो डिटेंशन कैंप में जाता है, उसके पास में वो प्रूव नहीं कर सकता है कि वो nrc में, और वो caa के थ्रू जाना चाहता है, तो सबसे पहले उसे प्रूव करना पड़ेगा या तो वो पाकिस्तानी है, या तो वो बांग्लादेशी है, और या तो वो अफ़गानी है। तो क्या यहाँ के डॉक्यूमेंट जो लगेंगे, चलो कम से कम आपको एक पासपोर्ट तो लगेगा ये तीनों कंट्रीज़ में से एक का, किसी ना किसी का। तो क्या वो पासपोर्ट हासिल करना किसी इंडियन के लिए पॉसिबल है? Absolutely no. उसके बाद में आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि आप वहाँ के जो है रिलीजियस माइनॉरिटी में आते हैं। उसके बाद आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि आप वहाँ की जो रिलीजियस माइनॉरिटी है वो परसिक्यूटेड माइनॉरिटी में आते हैं। तो क्या ये सारा प्रूफ करना एक इंडियन हिंदू है पॉसिबल है? और जो caa है उसकी भी कट ऑफ डेट है। कट ऑफ डेट क्या है? थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014। उसे ये प्रूफ करना पड़ेगा कि वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014 के पहले से india में है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है, क्या ये पॉसिबल है? और क्या ये पॉसिबल है एक इंडियन हिंदू के लिए, और क्या ये पॉसिबल है एक इंडियन मुस्लिम के लिए? Absolutely no. तो जब अगर nrc में किसी हिंदू का नाम नहीं आता, किसी इंडियन मुस्लिम का नाम नहीं आता है, तो everybody is in the same boat. लोग ये फैला रहे हैं कि हिंदू को और सिख को, ये जितने भी छः माइनॉरिटीज़ हैं इनको तो मिल जाएगा, लेकिन फंसोगे कौन? इंडियन मुस्लिम फंस जाएगा। तो ऐसा तो बिल्कुल ही नहीं है। कैसे हो सकता है? मैंने अभी FACTS आपको बताया कि ये पॉसिबल है क्या? आप ला सकते हैं क्या कहीं का भी पासपोर्ट, या पाकिस्तान का पासपोर्ट बनवा सकते हैं, वहाँ के सिटीजनशिप का आप प्रूफ दिखा सकते हैं कि आप वहाँ के सिटीजन हैं, ताकि आपको caa के थ्रू आपकी सिटीजनशिप जो आपको मिलनी है वो आपकी एक्सेलरेट हो जाए। बिल्कुल नहीं, एब्सोल्युटली रॉन्ग है। तो इतना ज़्यादा जो लोगों को भड़काया जा रहा है, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। तो इससे एक बात तो बहुत ज़्यादा एक बड़ी प्रूव होती है कि caa और nrc को कंजंक्शन में देख के कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। अगर एक इंडियन हिंदू है, एक इंडियन मुस्लिम है, दोनों का nrc में नाम नहीं आता है, दोनों जाते हैं डिटेंशन कैंप में, तो दोनों डिटेंशन कैंप में ही रहेंगे। हिंदू वापस बाहर आ जाएगा सिटीजनशिप लेकर caa के थ्रू, और मुस्लिम रह जाएगा वहाँ पर ही डिटेंशन कैंप में। Absolutely wrong. Please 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 ऐसा डर मत फैलाइए, ठीक है। बिल्कुल ऐसा नहीं होने वाला है। caa और nrc को आप कंजंक्शन में देखना ही बड़ी बेवकूफ़ी है। और ऐसा nrc, ये सारी nrc की जो था, ये nrc का अभी तक कोई डायरेक्टिव नहीं आया है, सिर्फ स्पेकुलेशन पे खेल है, सिर्फ स्पेकुलेशन पे खेल है। जिस दिन डायरेक्टिव्स आएंगे कि भाई ये कट ऑफ डेट रहने वाली है, ये डॉक्यूमेंट्स आपको दिखाने हैं और ये सब करना है, उस दिन की बात होगी। और ये, ये इतना जो दंगा फैल रहा है और इतना प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, ये एब्सोल्युटली ये caa और nrc को कंजंक्शन में देखने के चक्कर में ही इतने लोगों को मोबिलाइज ईजीली किया जा रहा है और इतने ज़्यादा लोगों को भड़काया जा रहा है। देखिए, मैं ना तो कोई जर्नलिस्ट हूँ, ठीक है, ना तो मैं लॉयर हूँ, ठीक है, और जब मैं ये सारी चीज़ें मैंने गवर्नमेंट की वेबसाइट्स और पीआईबी के जो नोटिफिकेशंस और उन वेब गवर्नमेंट की वेबसाइट से ही मैंने पढ़ के ये समझा है। अगर ये मैं समझ सकता हूँ तो मुझे लगता है कि ये कोई भी पढ़ के ईज़िली समझ सकता है। इसके लिए तो आप ये समझिए, जो माइक लेकर स्टेज पे खड़े होके इतने बड़े प्रोटेस्ट को जो लोग वहाँ पे जाके भाषण दे रहे हैं, क्या ये वो, वो लोग ये नहीं समझ सकते कि भाई caa क्या है, nrc क्या है और इसमें सिटीजनशिप का क्या खेल है और वो आपको किस तरीके से भड़का रहे हैं। मैं बहुत दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ लोगों को धर्म के नाम पे मत बांटिए, अपने FACTS चेक कीजिए, खुद पढ़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है। सब कुछ, सब कुछ सोशल मीडिया सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो सोशल मीडिया। आप पोस्ट आते हैं, ठीक है, आप वेरीफाई करते नहीं हैं उसे, क्रॉस चेक करते नहीं हैं कि वो सही है कि नहीं। बस हाँ कि भाई यहाँ पे प्रोटेस्ट हुआ, आपने प्रोटेस्ट का उठा के वीडियो डाल दिया, यहाँ पे nation against NRC, nation against CAA, आपने भी वो हैशटैग चला दिया वहाँ पर। तो कहीं ना कहीं अगर आप बिना सोचे समझे, बिना FACTS चेक किए, आधी अधूरी नॉलेज लेकर अगर आप ऐसे पोस्ट शेयर करते हैं तो ये जो हिंसा हो रही है, जो लोग को हानि पहुंच रही है, इसमें कहीं ना कहीं आप भी हिस्सेदार हैं, ये आपकी गलती भी है, ये आपको मानना पड़ेगा। तो नेक्स्ट टाइम इस तरीके की हिंसा भड़काने के पहले आप 10 बार सोचेंगे कि ऐसे पोस्ट शेयर करना चाहिए कि नहीं, जिससे दूसरे लोगों को, आप तो अपने मोबाइल से शेयर कर देते हैं लेकिन दूसरे लोगों को उसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। तो मुझ मेरी एक यही दरख्वास्त है कि please gets your get your facts check, get it right and only then protest, ठीक है। पूरी नॉलेज के साथ अगर आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो ठीक है, आधी अधूरी नॉलेज किसी और ने बोल दिया कि भैया आपकी सिटीजनशिप चली जाएगी, आप तो मुसलमान हो, गवर्नमेंट तो एंटी मुस्लिम है, इससे ऐसा नहीं होता है। आप मत भड़किए, मेरी एक रिक्वेस्ट है, खुद के FACTS चेक कीजिए, आपको भी समझ में आ जाएगा कि जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं इनका कोई भी स्टैंडिंग बनती ही नहीं है, क्योंकि ये किसी इंडियन के अगेंस्ट नहीं है। ये लॉ जो है किसी इंडियन के अगेंस्ट नहीं है। किसी की सिटीजनशिप, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे किसी भी धर्म का हो, उनकी सिटीजनशिप नहीं जाने वाली है। आपको मेरी ये जो बात है ये समझ में आई है या आपको कुछ भी डाउट है, आप मुझे श्योरली आप कनेक्ट कर सकते हैं। आप और लीगल एक्सपर्ट से भी पूछ सकते हैं कि मैंने जो कहा वो सही है या नहीं है। हो सकता है कि मेरे इसमें कुछ आ, कम ज़्यादा हो मेरे FACTS में, क्योंकि ऑफकोर्स मैं कोई लॉयर या फिर मैं आ, कोई जर्नलिस्ट नहीं हूँ। तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं कि कहाँ मैं गलत था, या तो आपको कोई फिर भी डाउट है तो आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं सारे सोशल मीडिया पर। और दूसरा है कि मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जिन लोगों ने भी बिना सोचे समझे जो ये प्रोटेस्ट का, अगर उन्हें वीडियो से कुछ समझ में आया होगा तो जो प्रोटेस्ट और जो एंटी caa और एंटी nrc के जिन्होंने पोस्ट डाले हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को भी उसी तरीके से शेयर करें ताकि ये हर लोग, हर इंसान, हर उस एक आदमी तक पहुँचे जो डरा हुआ है, जी, जो ये मानता है कि उसकी सिटीज़नशिप चली जाएगी, क्योंकि कुछ नेताओं ने और कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ ने इस तरीके का एक डिविजिव प्रोपोगंडा इतनी बुरी तरह से फैला दिया है कि एक कि एक मास हिस्टेरिया का जो ये माहौल क्रिएट हुआ ये बहुत डेंजरस है। अब ये मास हिस्टेरिया करता क्या है लोगों को, ये जो डर है ये करता क्या है, ये आपको FACTS देखने से रोक देता है। अगर आपको फैक्ट सामने रख भी दिया जाए, अगर आपके सामने पूरे FACTS हो, फिर भी आप उन्हें नहीं मानोगे, क्योंकि आपके मन में वो डर इतनी बुरी तरीके से घर कर चुका है। तो इसके लिए मैं सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों को समझ में आए। इसके लिए मैंने ये वीडियो इंग्लिश में नहीं बनाया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये समझ सके कि भाई हम किस आधी अधूरी जानकारी के साथ, आधी अधूरी जानकारी के साथ हम किस दलदल में उतर रहे हैं। ठीक है, हम जो प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं वो कितना डेंजरस हो सकता है हमारी लाइफ के लिए, हमारे जो आसपास रहने वाले हैं उनकी लाइफ के लिए। तो प्लीज़ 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 ये वीडियो शेयर कीजिए और ऐसी नकली और गंदी और बेहुदा अफवाहें फैलाना बंद कीजिए। JAI HIND.